आज आपसे काफ़ी इंपॉर्टेंट चार्ट डिस्कस करना है कि हम अपने जीवन में कितना समय कितने लोगों के साथ बिताते हैं। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि इससे हमें ये पता चलेगा कि हमें अपने जीवन में कैसे समय बिताना है और किन लोगों के साथ बिताना है, कौन लोग कितने इंपॉर्टेंट हैं और चीज़ें हमारे कंट्रोल में रहें। और ये वाला चार्ट जो है वो एक्चुअल डाटा के ऊपर ही बनाया गया है। लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट डिफरेंट जो रीजन्स हैं, हर टाइप के जो लोग हैं, उनसे ये चार्ट या उनसे ये इन्फॉर्मेशन लेकर ये चार्ट को बनाया है। और हम ये देखते हैं कि इसमें जो काफ़ी सारा जो समय हमें जो दिखाया जा रहा है वो किस तरीके से डिवाइडेड है और किस किस एज में। जैसे यहाँ पर जो हमें ये जो बात बताई गई है ये हमारी एज है कि कैसे जो हमारी एज के साथ हमारा जो समय है किस तरीके से बीतता है। और ये है घंटे कि हम हर दिन जितना घंटे हम कहाँ बिताते हैं, किस कार्य में बिताते हैं। और अगर हम लोग थोड़ा सा डिटेल में जाके इसको देखें तो आप ये देखेंगे कि हम अपने साथ जो समय बिता रहे हैं वो सबसे ज़्यादा बिता रहे हैं। आपके जो स्पाउस होंगे, जैसे आपके हस्बैंड हैं या वाइफ है, उनके साथ जो आप समय बिता रहे हो वो इंक्रीज़ होता है क्योंकि जब आपकी इस इस एज के आसपास शादी होती है। हमारे जो को पार्टनर्स हैं जिनके साथ हमारे हम लोग कार्य करते हैं या जो हमारे मित्रगण हैं, कैसे हमारा समय बीतता है, और हमारे बच्चों के साथ अगर आपकी फैमिली है उसमें बच्चे हैं उनके साथ कैसे समय बीत रहा है। तो आप ये देखेंगे कि जब हमारी जो 25 साल की उम्र होती है उसमें हम जो अकेले समय बिताते हैं, काफ़ी सारा जो समय होता है वो हमारा अकेले बीतता है। और हम लोग अपने जो, क्योंकि वो टाइम के आसपास हम अपना कार्य भी शुरू करते हैं, तो हमारा जो कोवर्कर्स हैं, हमारे जो मित्रगण हैं, उनके साथ हम काफ़ी समय बिताते हैं। तो आप ये देखेंगे कि जो हरे रंग का जो है ये एक आपके जो मित्र हैं या आपके जो कार्य करने वाले जो लोग हैं उनके साथ आप कैसे समय बिता रहे हैं। और आपके जो स्पाउस हैं, क्योंकि वही टाइम पे आपकी शादी भी होती है तो आप उसके साथ समय बिताना शुरू करते हैं और ये करीब 55 साल की उम्र तक ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहता है, इसमें ज़्यादा नहीं बदलता। उसके साथ आप ये देखोगे उसके बाद आपका जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा बीतता है। और वही समय के आसपास आपका बच्चों के साथ जो समय है वो कमाना शुरू होता है, क्योंकि बच्चों जो होते हैं वो कॉलेज में जाके अपनी पढ़ाई शुरू करके वो आगे अपनी ज़िंदगी में बढ़ जाते हैं, अपनी अपनी फैमिलीज़ बना लेते हैं। तो समय जो आप जो साथ में हर दिन जो आप समय बिताते थे वो थोड़ा कम हो जाता है। और उसी के साथ आप ये देखेंगे कि अकेले आप कितना समय बिताते हैं, और आप ये देखेंगे कि समय के साथ वो जो अकेले जो आप समय बिताते हो अपने आप अपने आप के साथ, वो समय बढ़ता जाता है। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने साथ तो प्रसन्न रहें। मैंने ये एक बारी ये प्रश्न पूछा था कि अगर आपको एक अपना एक पार्टनर या अगर आपको अपना पूरा जीवन एक ऐसे इंसान के साथ बिताना पड़े जो आपका आपकी बिल्कुल ट्रू कॉपी हो, आपका क्लोन हो, तो कितने लोग उस इंसान के साथ समय बिता पाएँगे। तो बहुत कम लोग थे उस पूरी ऑडियंस में और मैंने कई सारी ऑडियंस में यही प्रश्न पूछा। तो हर बार बहुत कम लोग ऐसे मुझे मिलते हैं। हम अपने साथ या हमारे जैसा कोई इंसान है उसके साथ समय बिताना हमें अच्छा लगेगा। और ये कब होता है कि हम अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, हमारे पास कोई गिल्ट नहीं है, हमें कोई डर नहीं है, हमें कोई फियर नहीं है और कहीं ना कहीं हमने ऐसे कोई गलत कार्य नहीं करे हैं कि जिससे हमें कष्ट हो। तो वो एक फीलिंग ऑफ सेटिस्फैक्शन जिसको हम बोलते हैं, संतुष्टि की फीलिंग जो होती है या पूर्ण संतुष्टि जिसको हम बोलते हैं, कंप्लीट फुलफिलमेंट, कि वो जो फीलिंग है वो बहुत ज़रूरी है। अगर वो नहीं है तो हमें अपने आप से डर लगने लगता है और हमें कहीं ना कहीं परेशानी होती है। और एक मन की शांति भी होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर मन की शांति नहीं है तो अपने आप हमें परेशानी होनी शुरू हो जाती है, वो बेचैनी होनी शुरू हो जाती है। तो इसलिए हमें वो शोर चाहिए, हमें लोग चाहिए और कहीं ना कहीं अगर हमें वो नहीं मिलता तो हमें परेशानी होनी शुरू हो जाती है। तो हमें अभी से ही, आपकी कोई भी उम्र है, चाहे आप 25 की रेंज में हैं, चाहे 35 की रेंज में हैं, 45 के आसपास हैं, 55, 65, कहीं भी हैं, ये बात हमें समझनी बहुत ज़रूरी है कि अकेले हमें बहुत समय बिताना पड़ेगा अपने आप। और अगर हमें वो नहीं बिताना आता तो कहीं ना कहीं कष्ट है, क्योंकि ज़्यादातर से समय हम लोग जो बिता रहे हैं वो हम उसी इंसान के साथ बिता रहे हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है।